दोस्तों नमस्कार, Stock Market Millionaire की इस सीरीज में मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि स्टॉक मार्केट में आप भरपूर पैसा कमाएं। दोस्तों आपके लिए इस सीरीज में ना कुछ वीडियोस हम ऑलरेडी बना चुके हैं। जैसे सबसे पहले वीडियो हमने बनाया था पैसे बचाओ और बढ़ाओ, मतलब हमने पर्सनल फाइनेंस के ऊपर वीडियो बनाया था और उसी में मैंने प्रश्न पूछा था अगर आप स्टॉक मार्केट के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे बताएं, और आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत सारे कमेंट्स किए कि सर इसकी पूरी सीरीज बनाओ। दूसरी वीडियो हमने बात की थी कि भाई एनएससी क्या होता है, बीएसई क्या होता है, निफ्टी क्या होता है, सेंसेक्स क्या होता है, ये सारी चीज़ों के बारे में गहनता से हमने समझा। फिर हमने नेक्स्ट वीडियो में बात की थी कि भाई किस तरह से ट्रेडिंग और investing में से चयन करें कि कहाँ हमें investing करनी है, कहाँ हमें ट्रेडिंग करनी है, क्योंकि ट्रेडिंग और investing दोनों अपने आप में बिल्कुल डिफरेंट है। तो long term investing, short term investing, trading में intraday, swing trading, positional trading, इन सब के बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। आज जिस विषय पर हम बात करने वाले ना, वो ट्रेडिंग के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि ट्रेडिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई कैंडलस्टिक चार्ट्स को हम कैसे पढ़ते हैं, उसके पैटर्न्स कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं, ट्रेंड का कैसे पता लगता है कि भाई तेज़ी से है मार्केट, तेज़ी में बढ़ रही है या स्टेबल है या डाउनफॉल में जा रही है। अभी मैं सिंपल बोल रहा हूँ, अभी टेक्निकल बोलूँगा आपसे, है ना। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर Stock Market Millionaire की इन तीनों वीडियोज़ को अब तक आपने नहीं देखा तो सबसे पहले देख लीजिए, क्योंकि हमेशा कहते हैं कि अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक होता है। जब आप चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे तो आप आसानी से हर बात को समझ पाएंगे। आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो कैंडलस्टिक से संबंधित है, पर फिर मेरा प्रश्न वहीं खड़ा होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप स्विमिंग सीखना चाहते हैं पर रेत के ढेर पर खड़े हैं और सोच रहे हैं कि किताबें पढ़कर, थ्योरेटिकल वीडियोस देखकर मैं स्विमिंग सीख जाऊंगा। तो ध्यान रखिए, स्विमिंग केवल आप तभी सीख सकते हैं जब आप पूल में उतरने का प्रयास करेंगे, आपके आसपास कहीं स्विमिंग पूल होगा। और पूल में उतरने से पहले ध्यान रखिएगा कि आप सबसे पहले बेसिक नॉलेज, एडवांस नॉलेज, सारी चीज़ों को अच्छे से समझ लें और उसके बाद इंप्लीमेंट करें। इंप्लीमेंट करने के लिए, स्विमिंग पूल में उतरने के लिए आपको चाहिए डीमैट अकाउंट, और अभी तक अगर आपने डीमैट अकाउंट नहीं खोला तो इन सभी ब्रोकर्स के डीमैट अकाउंट के लिंक कैसे ओपन अप कर सकते हैं वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, उन पर क्लिक करें, अपना डीमैट अकाउंट खोलें और साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रहे हैं जहां पर वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। आप कहीं भी खोल सकते हैं, बैंक्स के साथ, H D F C security, I C I C I direct, या अगर ब्रोकर के साथ खोलते हैं तो मोतीलाल ओसवाल, ऐप्स के साथ करते हैं तो अपस्टॉक्स, जीरोधा, ग्रो, इनमें से किसी के भी साथ आप अकाउंट खोलें, आप अकाउंट ज़रूर खोलें, क्योंकि स्विमिंग पूल में आए बिना स्विमिंग को सीखा नहीं जा सकता। तो आज हम बात करते हैं कैंडल स्टिक्स के बारे में, उसके चार्ट्स के बारे में, टाइप्स के बारे में, किस किस तरह के होते हैं। देखिए, शेयर मार्केट का रुख हो या बिजनेस में ग्रोथ की संभावना हो या किसी भी चीज़ का आकलन कि वो बढ़ रही है, घट रही है, स्टेबल है, कैसे किया जाता है? चार्ट्स के माध्यम से, कैलकुलेशंस के माध्यम से। अब शेयर मार्केट में चार्ट को स्टडी करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके के चार्ट हैं शेयर मार्केट को समझने के लिए। जैसे लाइन चार्ट क्या बताता है कि भाई देखिए यहाँ शेयर मार्केट यहाँ से शुरू हुई, बढ़ गई, फिर थोड़ी सी घटी, फिर बढ़ गई, फिर थोड़ा फ्लक्चुएशन आया, फिर बढ़ गई, घट गई, बढ़ गई, घट गई, बढ़ गई, और इस तरह से लगातार चार्ट्स के माध्यम से आप शेयर मार्केट में मूव को देख सकते हैं। ठीक उस तरह से दूसरा तरीका है वो क्या है, बार चार्ट है, जहां पर लाइन चार्ट ना होकर बार्स बने हुए हैं। अब ग्रीन बार जो है वो बाइंग को रिप्रेजेंट करता है, रेड बार जो है वो सेलिंग को रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरह से देखिए यहाँ बाइंग बहुत ज़्यादा है, बाइंग बाय बाइंग है, थोड़ी सी सेलिंग है, फिर बाइंग है, बाइंग है, बाइंग है, फिर सेलिंग बहुत ज़्यादा है, सेलिंग है, सेलिंग है, और सेलिंग ज़्यादा होगी तो शेयर मार्केट नीचे आ जाएगी। देखो यहाँ पर, लेकिन ये सब बार के माध्यम से बना हुआ है, है ना। तो यहाँ बार के माध्यम से भी स्टडी करते हैं। पर इंडिया में क्या पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो पैटर्न फेमस है वो है candlestick pattern. कैंडल स्टिक्स के माध्यम से आप वॉल्यूम से लेकर बाइंग, सेलिंग, मार्केट के ट्रेंड को समझ पाते हैं, क्या हो सकता है, क्या होने की संभावना है, इसको आप स्टडी कर पाते हैं। फाइन। तो candlestick pattern को समझने से पहले सबसे पहले हमें यही पता होना चाहिए कि भाई कैंडल होती कैसी है, इसका मीनिंग क्या होता है। क्योंकि कभी-कभी आप कैंडल देखेंगे बिल्कुल इस तरह से बनी हुई है, कभी कैंडल देखेंगे उसमें ऊपर नीचे दोनों तरफ लाइन है, कभी देखेंगे कैंडल छोटी है लेकिन लाइन बहुत बड़ी है, या कभी देखेंगे इस तरह की है। तो ऐसे बहुत सारे आपको पैटर्न देखने को मिलने वाले हैं। तो इनको जब तक आप स्टडी नहीं करेंगे, इनको समझेंगे नहीं, तब तक आपको शेयर मार्केट में कैंडल का चार्ट पैटर्न पढ़ना आएगा ही नहीं। तो आज हम बात करते हैं इस पैटर्न के बारे में। तो देखिए कैंडल स्टिक में दो तरह की कैंडल होती है, ग्रीन और रेड। अलग अलग कलर से इसको डिनोट करते हैं, पर जनरली जो देखा जाता है वो ग्रीन और रेड। और ग्रीन जो है वो बाइंग को रिप्रेजेंट करता है, मतलब बुलिश को रिप्रेजेंट करता है। जब बाय करेंगे तो रेट बढ़ेंगे। देखिए मैंने आपको बताया कि पूरा का पूरा share market demand and supply के आधार पर चलता है। और डिमांड कब क्रिएट होगी? जब आप प्राइस कब इंक्रीज होगा? जब डिमांड होगी। जितनी ज़्यादा डिमांड बढ़ती जाएगी उतना प्राइस बढ़ता जाएगा। और सेलिंग कब होगी? जब डिमांड कम होगी और सप्लाई ज़्यादा होगी, मतलब बेचने वाले लोग ज़्यादा होंगे तो यहाँ पर प्राइस जो होगा फॉल आएगा, प्राइस का फॉल आ जाएगा। तो इसको समझने के लिए हमें कैंडल्स को समझना पड़ेगा। अब कैंडल जो होती है ना, उसमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। जैसे सबसे पहले ये होती है, इसको कहते हैं बॉडी, ग्रीन, ग्रीन बॉडी, और यहाँ पर रेड बॉडी। फाइन। उसके बाद इसको कहते हैं विक, ये लोअर विक और ये अपर विक, ये भी विक और ये भी विक। अब इसका मतलब क्या है, इस बात को समझ लीजिए। इसका मतलब समझने के बाद ही आप इस कैंडल स्टिक को स्टडी कर पाएंगे। देखिए शेयर मार्केट में जब ग्रोथ हो रही होती है, मतलब जब बाइंग हो रही होती है, तो क्या होता है, ग्राफ ऊपर की ओर जाता है। इसका मतलब इसकी ओपनिंग कहां से होगी? यहां से। फाइन। और यहां से ओपन होते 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 ये प्राइस यहां तक गया, यहां पर क्लोज होने से पहले एक बार हाई गया और वापस यहां पर आकर क्लोज हो गया। लेकिन जब यहां से ओपन हुआ था तो एक बार प्राइस थोड़ा सा नीचे गया, फिर वापस यहीं आया और बढ़ना शुरू हुआ, बढ़ना शुरू हुआ। जब स्टिक की जो बॉडी है वो बिल्कुल सॉलिड बनी हुई है, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर आपका प्राइस यहाँ पर आकर क्लोज होने से पहले एक बार ऊपर गया और वापस नीचे आ गया। तो इसको आप कैंडल स्टिक के माध्यम से देख सकते हैं। मतलब जब प्राइस यहाँ ओपन हुआ तो ओपन होते ही सेलर का प्रेशर आया और सेलर ने इस प्राइस को थोड़ा डाउन करने का प्रयास किया, पर सेलर्स इतने ज़्यादा नहीं थे जितने बायर थे, इसीलिए प्राइस वापस यहाँ आया और तेज़ी से बढ़ना शुरू हुआ। बढ़ते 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 यहाँ क्लोज होने से पहले और ज़्यादा हमारे जो बायर हैं उनका एक प्रेशर आया, प्राइस थोड़ा ऊपर गया, पर सेलर के प्रेशर की वजह से वापस आके यहाँ आके प्राइस क्लोज हो गया। तो इसका मतलब जब भी हम ग्रीन कैंडल की बात करेंगे तो यहाँ पर प्राइस ओपन होगा और यहाँ पर क्लोज होगा, और ये लो होगा कि इतना थोड़ा और नीचे गया था प्राइस और यहाँ पर और ऊपर गया था। ठीक उस तरह से जो रेड कैंडल है ना वो इसके अपोजिट है। अब रेड कैंडल कब बनेगी? जब सेलिंग होगी। सेलिंग होगी का मतलब डिमांड एंड सप्लाई के रूल के अकॉर्डिंग ये क्या है? डिमांड, और ये क्या है? सप्लाई। सप्लाई का मतलब प्राइस नीचे जाएगा, तो ओपन कहां पे होगा? यहां पर ओपन होगा। आपका प्राइस यहां से ओपन हुआ, लेकिन बायर्स का प्रेशर था तो प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया, फिर वापस वहीं आया। उसके बाद सेलर का प्रेशर बढ़ता गया, बढ़ता गया, सेलर का प्रेशर था यहाँ पर, यहाँ पर क्लोज होने से पहले फिर दोबारा प्राइस थोड़ा सा नीचे गया और वापस यहीं आकर क्लोज हो गया। फाइन। तो ये बात ध्यान से समझना बहुत जरूरी है कि किस तरह से हुआ। यहाँ से ओपन हुआ, थोड़ा ऊपर गया, फिर यहाँ से नीचे आना शुरू हुआ और यहाँ पर क्लोज होने से पहले एक बार नीचे गया और यहाँ आकर वापस क्लोज हुआ। तो इस तरह का स्ट्रक्चर बना। और ऐसे इसमें क्या बनेगा कि प्राइस यहाँ से ओपन हुआ, जैसे ही ओपन हुआ तो सेलर्स का प्रेशर था, थोड़ा सा नीचे आया, फिर यहाँ से बढ़ना शुरू हुआ, बढ़ना शुरू हुआ, बढ़ना शुरू हुआ और क्लोज होने से पहले एक बार और ऊपर गया और वापस यहाँ आ गया। फाइन। तो अब क्या बोलते हैं, ये हो गई मेन बॉडी, यहाँ हाई, यहाँ पर क्लोज, यहाँ पर ओपन, यहाँ पर लो, मतलब यहाँ से शुरू होगा और ऊपर जाएगा। मैंने कहा डिमांड का मतलब क्या? ऊपर जाना, प्राइस ऊपर जाना, और अगर सेल ज्यादा है, सप्लाई ज्यादा है तो प्राइस नीचे जाना, मतलब ओपन कहां से होगा? यहां से होगा। तो दोनों बिल्कुल अपोजिट है। इसको क्या बोलते हैं हम? बुलिश कैंडल, और इसको क्या बोलते हैं? बियरिश कैंडल। बुलिश कैंडल का मतलब कि यहाँ पर बुल्स हैं, मतलब बायर्स हैं, और बियरिश का मतलब यहाँ पर बियर है, यहाँ पर सेलर है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब किसी भी चार्ट को स्टडी करने के लिए ना हर व्यक्ति का कंक्लूजन बिल्कुल डिफरेंट होता है। क्यों होता है? उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है कि आप जो बाइंग कर रहे हैं, आप जो सेलिंग कर रहे हैं, उसमें आप किस टाइम फ्रेम के अंतर्गत कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि स्टॉक मार्केट में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो जो ट्रेड भी है वो क्या है? इंट्राडे। इंट्राडे में आप कर रहे हैं या स्विंग कर रहे हैं कि आपने एक पर्टिकुलर टाइम 10 दिन, 15 दिन, 1 महीना, 1.5 महीना, 2 महीना, साल भर तक भी हो सकता है, तो आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं, या आप पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम की आपने पोजीशन बाय की हुई है। तो हर व्यक्ति अपनी जरूरत के हिसाब से चार्ट देखता है। अब चार्ट को देखने का टाइम फ्रेम क्या हो सकता है? आप मंथली देख सकते हैं, आप वीकली देख सकते हैं, आप डेली देख सकते हैं, आप आवरली देख सकते हैं। जो भी लोग स्विंग ट्रेडिंग कर रहे होते हैं वो मंथली, 6 मंथ, 1 ईयर या वीकली, डेली इस तरह से देखते हैं। लेकिन जो लोग पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे होते हैं उनका टाइम फ्रेम देखने का तरीका बिल्कुल अलग होता है, नजरिया बिल्कुल अलग होता है। क्यों? क्योंकि उनको एक पर्टिकुलर एक्सपायरी डेट मिली होती है, तो एक्सपायरी डेट के अकॉर्डिंग वो देखते हैं कि भाई क्या होगा। जैसे वो डेली देख सकते हैं, आवरली देख सकते हैं। लेकिन जो लोग इंट्राडे कर रहे हैं, मतलब every day they are doing trading, रोज वो बाय या सेल करते हैं और शाम तक ये 3:30 बजे तक उनका स्क्वायर ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पर उनका जो टाइम फ्रेम है ना वो चेंज हो जाता है। जैसे 1 मिनट, 5 मिनट, 15 मिनट, ये सब इंट्राडे वालों के लिए। तो यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हर व्यक्ति अलग टाइम फ्रेम में देख रहा है और उसके हिसाब से जो चार्ट है उसको अलग माइंडसेट के साथ, अलग सेंटिमेंट्स के साथ उसको रीड कर रहा है, जिसकी वजह से कभी भी ऐसा नहीं होता कि सभी का रिजल्ट एक जैसा हो। मतलब पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ बायर ही बायर है, सिर्फ सेलर ही सेलर है। हर एक का सेंटिमेंट अलग है, पॉइंट ऑफ एंट्री अलग है, पॉइंट ऑफ एग्जिट अलग है, जिसकी वजह से ये डिमांड एंड सप्लाई का जो रूल है वो सभी के ऊपर काम करता है। और चार्ट पैटर्न को स्टडी करने के बाद भी सबके रिजल्ट बिल्कुल डिफरेंट आते हैं। तो चार्ट पैटर्न के बारे में हमने समझा।
अब हम ये समझ लेते हैं कि भाई ये जो चार्ट पैटर्न ना, ये काम कैसे करता है, जो कैंडल स्टिक है ये कैसे काम करता है और कैसे हम अंदाज़ा लगाते हैं कि कब मार्केट में राइट टाइम होगा कभी भी एंट्री करने के लिए, एग्जिट करने के लिए। तो एक अजम्पशन है टेक्निकल एनालिसिस की, वो क्या कि मार्केट डिस्काउंट्स एवरीथिंग। मार्केट में ना हमेशा डिस्काउंट होता है, मतलब चाहे मार्केट तेजी में हो, चाहे मार्केट मंदी में हो, चाहे मार्केट रुकी हुई हो, हर व्यक्ति के लिए आने और जाने का राइट टाइम होता है और बढ़िया डिस्काउंट उसको मिल रहा होता है। मतलब हर समय पैसा बनाया जा सकता है, मार्केट में कोई ऐसा टाइम ही नहीं जब पैसा ना बनाया जा सके, बशर्ते आपका माइंडसेट क्या कहता है, आपका टाइम फ्रेम क्या कहता है, आप किस तरह से कैंडल स्टिक को स्टडी करते हैं, कब आप एंट्री करते हैं, कब आप एग्जिट करते हैं, वो सारा बहुत इंपॉर्टेंट है। प्राइस मूव्स इन ट्रेंड, ये कहते हैं भाई हम ये पास्ट जो हिस्ट्री है इसको स्टडी क्यों करते हैं। कहते हैं ना कि कोई भी हिस्ट्री जो होती है ज़्यादातर रिपीट होती है। जैसे आप फैशन का ट्रेंड देख लीजिए, नाइनटीन एटीज़ में, नाइनटीन सिक्सटीज़ में जो ट्रेंड थे वो आज वापस आ गए हैं। समय समय पर जो ट्रेंड जो होते हैं वापस आते हैं। ठीक उस तरह से कहते हैं कि प्राइस जो मूव करता है ना वो एक ट्रेंड में करता है। जैसे अगर अप ट्रेंड है तो अप ट्रेंड में प्राइस मूव करेगा, साइड वेव है उसमें मूव करेगा, डाउन ट्रेंड है उसमें मूव करेगा। तो हर सेगमेंट में प्राइस का एक मूवमेंट होता है और जो लोग प्राइस के मूवमेंट को समझ जाते हैं वो डिसाइड कर लेते हैं कि ट्रेडिंग में उनको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है और किस तरह पैसा बनाया जा सकता है। History tend to repeat itself, ये थर्ड यहाँ पर अजम्पशन होती है। और ये अजम्पशन कहती है कि ज़्यादातर अगर आप कंपनीज के चार्ट्स को देखेंगे, शेयर मार्केट के चार्ट चार्ट को देखेंगे और कैंडल स्टिक्स को स्टडी करेंगे तो आपको पता लगेगा कि हिस्ट्री जो है ना वो रिपीट होती रहती है। हर बार कुछ समय बाद वही सेम ट्रेंड आ जाता है जैसा पहले चल रहा था, है ना। मतलब मार्केट अगर तेजी से ऊपर जा रही है तो ये गारंटीड है वो डाउन आएगी, और इस बात का प्रूफ क्या है कि पहले भी ऐसा हो चुका है। मार्केट तेजी से डाउन आ रही है तो कहीं ना कहीं वो एक जगह स्टेबल भी होगी। ऐसा कैसे कहा जा सकता है? क्योंकि हिस्ट्री में पास्ट में भी ऐसा हुआ है। और वो फिर अप जाएगी, इसका प्रूफ क्या है? वो भी पहले हो चुका है। मतलब हमेशा कहते हैं कि हिस्ट्री को रिपीट करती है मार्केट। अब ज़रूरत है हमें ये समझने की कि चार्ट्स को कैसे स्टडी किया जाए, क्योंकि चार्ट को स्टडी करने में ना सबसे पहले हम केवल ये आइडेंटिफाई कर लें कि ट्रेंड कौन सा चल रहा है, तो भी एक बहुत बड़ा रोल है कि हम ये समझ पाएंगे कि हमें बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। क्योंकि मैंने आपको बताया कि भाई इंट्राडे ट्रेडिंग हो या मतलब ट्रेडिंग में जो आपको मिलती है ना, एक मार्जिन मनी मिल जाती है कि कम अमाउंट पर आप ज़्यादा ट्रेड कर सकते हैं। एक तरह से जैसे प्रॉपर्टी खरीदते हैं ना, बयाने पर प्रॉपर्टी खरीदता था, खरीदता था, खरीदता रहता है और उसी बीच में तो उसका टाइम आने से पहले बेच देता है, टाइम नहीं आता तो उसको बाय करनी पड़ती है, बयाना छोड़ना पड़ता है। ठीक उस तरह से शेयर मार्केट में भी होता है। अगर आप एक बार ट्रेंड को पकड़ लें तो आपको ट्रेंड के माध्यम से ये पता लग जाएगा कि अब राइट टाइम किस चीज़ का है, बाइंग का है, वेट एंड वॉच का है या सेलिंग का है। ठीक है, अब ट्रेंड क्या बताता है? ट्रेंड ये बताता है कि इस समय मार्केट में क्या चल रहा है। उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम चार्ट को स्टडी करते हैं। अब चार्ट को स्टडी करने का सबका अलग पैटर्न है, कोई वन मिनट में देखता है, कोई फाइव मिनट में, कोई फिफ्टीन मिनट में, कोई वन मंथ में, कोई वन डे में, कोई वन वीक में, कोई वन ईयर में, कोई फाइव ईयर में, कोई मैक्सिमम टाइम में। डिपेंड करता है आपकी जो investing या ट्रेडिंग की स्ट्रेटेजी है वो क्या है। वो सारी चीज़ें हम सीखने समझने वाले हैं। अभी हम सिर्फ ट्रेंड को जानना चाहते हैं। और ट्रेंड क्या बताता है? अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो उसको अप ट्रेंड कहेंगे। अगर आप इन ग्राफ्स में आराम से देखेंगे ना तो आपको सब कुछ पता लग जाएगा। फाइन, मेरा रिक्वेस्ट है, मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। ये मान लो ग्राफ नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है, ठीक है। अब मैं A B C D mark करूंगा, पहले आपको समझा दूंगा, फिर A B C D mark करने के बाद आप बाद में मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि ए में क्या हुआ है, अप ट्रेंड है, साइड वेव ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है। तो पहले ट्रेंड मार्क करते हैं, ठीक है। जैसे टर्म्स में अगर हम देखें, यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां से लेकर देखिए क्या होगा, हर एक प्राइस का जो बॉटम प्राइस है यहां पर, ये बॉटम प्राइस के कुछ पॉइंट्स ले लेते हैं, ठीक है। और अगर आप यहां मार्क करेंगे और यहां का टॉप प्राइस ले लेते हैं तो आप देखेंगे ये कौन सा ट्रेंड है। एक ट्रेंड बन गया ना यहाँ पर, एक ट्रेंड लाइन क्या कह रही है कि भाई ये अप ट्रेंड चल रहा है। यहाँ पर मार्केट कितनी भी बार नीचे है लेकिन पिछले बार से ज़्यादा अपेक्षाकृत ऊपर जा रही है, इसको बोलेंगे हम अप ट्रेंड। और यहाँ पर अगर आप देखें भाई ये यहाँ का लोअर है, ये लोअर है और ये लोअर है, ये लोअर पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखें लोअर आया और यहाँ का जो हाई है ये भी एक तरह से डाउनफॉल में ही जा रहा है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया अप ट्रेंड और ये हो गया डाउन ट्रेंड, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ पर आने के बाद फिर यहाँ से तेजी से अगर हम पॉइंट देखेंगे तो यहाँ से पॉइंट अगर आप डाउन पॉइंट्स को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर ट्रेंड फिर चेंज हो गया, ये क्या हो गया, अप ट्रेंड, फाइन। ठीक उस तरह से यहाँ देखेंगे सबके लोअर कम से कम दो पॉइंट और तीन पॉइंट को अगर आप मार्क कर लेते हैं ना, मतलब लोअर प्राइस पर और हायर प्राइस पर, तो आपको कुछ ट्रेंड लाइन के बारे में पता लगता है। जैसे यहाँ पर लो आया, सबसे लो यहाँ आ गया, फिर सबसे लो यहाँ, मतलब अगर हम लोअर चीज़ को चेक करेंगे तो लोअर कहाँ आया, यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, तो आपने एक लाइन ड्रॉ कर दी। ये अब क्या शो कर रहा है, अप ट्रेंड। हायर प्राइस भी देख लो तो आपको यहाँ पर हायर प्राइस का एक सेगमेंट मिल गया, ट्रेंड मिल गया, ठीक है ना। और कहीं पर देखो, अब आपको मैं क्वेश्चन देता हूं कि आपको एबीसीडी लिख देता हूं, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि ये कौन सा ट्रेंड है। मान लीजिए यहां, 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 A B C D E F G H, है ना, तो यहां आपको मार्क करना है। फिर ऐसे यहाँ पर एक दो तीन चार, एक दो तीन, यहाँ पर आपको कौन सा ट्रेंड मिल रहा है, फाइन, एक दो तीन। ये अगर छोटे रूप में देखें तो यहाँ आपको कौन सा ट्रेंड मिल रहा है, यहाँ देखें दो पॉइंट आ गए, यहाँ आपको कौन सा ट्रेंड मिल रहा है। तो कुछ ट्रेंड्स हैं। अब ट्रेंड्स को कैसे समझना है, कैसे पकड़ना है, कैसे देखना है, कैसे स्टडी करना है, प्राइस को कैसे एलोकेट करना है, ये आने वाले वीडियोस में आपको बताने वाला हूँ। अभी मैंने आपको बताया है कि चार्ट को जब हम देखते हैं कैंडल स्टिक्स में हम कैसे समझ पाते हैं कि ट्रेंड कौन सा चल रहा है, फाइन। अगर आप तीन ट्रेंड होते हैं उस ट्रेंड के बारे में समझ लीजिए कि ट्रेंड होते कौन कौन से। पहला होता है अप ट्रेंड। अप ट्रेंड का मतलब क्या है कि चाहे प्राइस नीचे आए लेकिन जब ऊपर जाएगा तो पिछले ऊपर से ज़्यादा ऊपर जाएगा, लेकिन जब नीचे आएगा तो पिछले नीचे से भी कम पॉइंट पर वो बंद हो जाएगा। मतलब प्राइस यहां से शुरू हुआ, ऊपर गया, नीचे आया, ये नीचे आ गया, इसका लास्ट पॉइंट आ गया, बॉटम पॉइंट आ गया, यहां से फिर ऊपर गया, लेकिन जब नीचे आया तो पिछले वाले पॉइंट से वो ऊपर ही रहा, मतलब हायर हाई, हायर हाई और फिर हायर, लेकिन पिछले वाले से हाई, फिर हायर हाई। अब ये लो है तो ये लो था लेकिन इससे ये वाला हायर है, low higher low higher low higher. तो इस ट्रेंड को हम क्या बोलेंगे? Up trend. फाइन, यहां पर हायर हाइज आ रहे हैं और यहां पर हायर लोज आ रहे हैं। मतलब कहने का मतलब ये, अगर ये पॉइंट 15 से शुरू हुआ था तो अगली बार जब टॉप गया तो 25 गया, उससे बाद अगली बार टॉप गया तो 35 गया, उसके बाद गया तो 50 गया। लेकिन लो में भी यही हुआ है, लो भी हमेशा हायर रहा है, जो लो था उससे ऊपर जाके खत्म हुआ है, मतलब 4 पर था लेकिन अगली बार जब लो आया तो वो 10 था, मतलब 4 से ऊपर ही था। फिर अगली बार आया तो 20 था लेकिन वो 10 से ऊपर ही था। फिर अगली बार आया तो 30 आया, वो ऊपर ही था। फाइन, इसका मतलब ये जो ट्रेंड है इसको अप ट्रेंड कहेंगे। अब प्रीवियस चार्ट में आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा अप ट्रेंड है, कौन सा डाउन ट्रेंड है। यहां पर फिर दोबारा से मैं लिख देता हूं पॉइंट्स। यहां पर अब 1 2 3 करके करता हूं मैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अब आप लिख देना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 में कब कब क्या क्या ट्रेंड है। ऐसे ही यहां पर 10 11 12 13, इस पर आप मार्क कीजिएगा। 14 15 16 17 18 19 20 21 22, इन पर आप मार्क करके मुझे बताओ। आप सिर्फ कमेंट बॉक्स में कैसे लिखेंगे कि 1 2 एंड 3 जो है वो कौन सा ट्रेंड है, फिर 3 4 5 6 ये कौन सा ट्रेंड है, 7 8 9 कौन सा ट्रेंड है, 10 11 12 ये कौन सा ट्रेंड है, 13, चलो वो एक अलग चार्ट हो गया, 13 एक अलग पॉइंट हो गया, 14 यहाँ पर कर लेते हैं, एक एक पॉइंट बढ़ा देगा, 13 13 ए कर लो इसको, 13 ए ये कौन सा ट्रेंड है, 14 15 16 पे कौन सा ट्रेंड है, 17 18 19 पे कौन सा ट्रेंड है, 20 21 22 पे कौन सा ट्रेंड है। ऐसे ही यहाँ पर आप मार्क करना 23 24 25 26 27, यहाँ कौन सा ट्रेंड है। फाइन, तो आप देखेंगे कि एक ट्रेंड कौन सा है, अप ट्रेंड। अप ट्रेंड का मतलब है कि चाहे प्राइस ऊपर जाए लेकिन अगली बार जब भी जाएगा तो उससे भी ऊपर जाएगा, और चाहे लो जाए लेकिन पिछले लो से ऊपर ही रहेगा, तो इसको बोलते हैं हायर हाई। फाइन, नेक्स्ट जो है उसको बोलते हैं हम side wave trend. Side wave trend का मतलब क्या है कि मार्केट में प्राइस ऊपर नीचे तो हो रहा है लेकिन एक रेंज के अंतर्गत ही हो रहा है। जैसे मान लीजिए प्राइस यहां पर 5 से शुरू हुआ और 10 पहुंच गया, लेकिन जब नीचे आया तो लगभग यहां पर मान लीजिए ये विक्स विक देखेंगे तो फिर 5 आ गया, फिर ऊपर गया तो यहां पर फिर 10 पहुंच गया, फिर नीचे आया तो 5 आ गया, फिर ऊपर आया तो मान लीजिए यहाँ पर 10 नहीं गया लेकिन 8 है, फिर थोड़ा सा नीचे आया 5 नहीं है, छः है, फिर यहाँ पर और नीचे आया, पाँच पर वापस आया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। मतलब अगर आप एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ करेंगे तो आपको पता लगेगा ये जो ट्रेंड है ना, इसको हम बोलेंगे साइड वेव ट्रेंड। मतलब यहाँ पर मार्केट में कोई हलचल नहीं हुई, जितने बायर आए उतने सेलर आए, बायर और सेलर के बीच में बाइंग और सेलिंग जो हुई है वो एक मैनेजमेंट बेस पर हुई है, एक इक्विवेलेंट बेस पर हुई है, ताकि वहां पर कोई भी व्यक्ति ना तो प्राइस को ऊपर ले जा पाया और ना ही कोई बहुत ज्यादा नीचे ले जा पाया। एक सेगमेंट के अंदर में प्राइस रहा है, इसको बोलते हैं side wave trend. Fine. Next जो ट्रेंड है उसको बोलते हैं हम डाउन ट्रेंड। अब डाउन ट्रेंड का मतलब क्या है कि प्राइस जैसे जैसे ऊपर जाके हायर हाई लगा रहा था, अब लोअर लो लगा रहा है, मतलब अब प्राइस नीचे आना शुरू हो रहा है। अगर हम यहां से देखें, मैंने कहा था कम से कम तीन पॉइंट हमें चाहिए होते हैं, जैसे यहां देखें तो वन टू थ्री, तो ये जो एक ट्रेंड है ना यहां पर, ये क्या है, अप ट्रेंड। लेकिन यहां अगर आप देखेंगे और यहां, तो यहां पर आपको क्या मिल रहा है, एक तरह का डाउन ट्रेंड मिल रहा है। यहां पर आपको क्या मिल रहा है, अप ट्रेंड मिल रहा है। तो सबसे पहले हमें ट्रेंड्स को पहचानना है। अगर एक बार हम ट्रेंड्स को अच्छे से पहचान लें तो हम ये समझ पाएंगे। देखिए दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है, चाहे वॉरेन बफे खुद क्यों ना हो, चाहे राकेश झुनझुनवाला जो अब नहीं है इस दुनिया में, वो भी थे तो वो भी ये नहीं पहचान पाते थे कि अगर अप ट्रेंड है तो एंट्री कहाँ पर करनी है, ये राइट प्राइस है या ये राइट प्राइस है या ये राइट प्राइस है या ये राइट प्राइस है। मान लो अगर आपने यहाँ पर एंट्री कर ली थी तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ। एक अमाउंट लिख लेते हैं, मान लीजिए पाँच, दस, पंद्रह, बीस। आपने कोई शेयर खरीदा, उसका पाँच रुपये प्राइस था, वो बढ़कर बीस रुपये तक हो गया। फाइन, बीस रुपये तक उसका प्राइस आ गया। लेकिन कुछ लोगों ने दस पे एंट्री की होगी तो उनका प्राइस यहाँ तक आया होगा बीस, किसी ने पंद्रह पर की होगी उसका यहाँ आएगा, जिसने बीस पे एंट्री की उसको लग रहा था ना मार्केट अप ट्रेंड में है, लेकिन वहीं से डाउन ट्रेंड चालू हो गया। तो क्या हुआ, जिसने बीस में खरीदा था उसका प्राइस यहाँ पर पंद्रह आ गया, यहाँ पर दस आ गया, यहाँ पर पाँच आ गया। अगर उसने एग्जिट बीस के बाद पंद्रह, यहाँ के बाद अगर एग्जिट यहाँ पर किया तो भी उसको पाँच का लॉस हो गया। लेकिन और अगर इंतजार करता रहेगा तो लॉस बढ़ता जाएगा, पर हो सकता है कि उसका प्राइस यहाँ पर आने के बाद फिर इंक्रीज कर जाए। तो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये जो ट्रेंड है इसमें से सिर्फ एक ट्रेंड जो है वो डाउन ट्रेंड है। अगर हम यहाँ देखेंगे पॉइंट्स को डोनेट करते हुए तो ये डाउन ट्रेंड है। फाइन, तो इस तरह से हम डाउन ट्रेंड को डिनोट करते हैं। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। मतलब रेजिस्टेंस सपोर्ट का मतलब क्या है कि कौन सा सही समय है किसी भी शेयर को खरीदने या बेचने का। फाइन, अब देखिए मैंने up trend and down trend बता दिया, तो ये जो ट्रेंड है इसको अप ट्रेंड कहेंगे। तो अप ट्रेंड का जो लोअर हाई है, मतलब सबसे नीचे वाला तो पॉइंट है लेकिन हाई आता जा रहा है हर बार, ये देखिए लोअर हाई, तो ये लोअर हाई पॉइंट और अपर हाई जो है, जो यहां पर ये अप हाई है, इसने ट्रेंड को तो बता दिया, लेकिन यहीं पर डिसाइड होता है कि क्या सपोर्ट है और क्या रेजिस्टेंस है, मतलब किस समय पर हमें खरीदने का सही समय आता है और कौन सा ऐसा समय है जहां पर हमें बेच देना चाहिए। क्योंकि ज़रूरी नहीं कि एक व्यक्ति ने यहाँ लिया और लास्ट तक वो पूरे स्टॉक को होल्ड करेगा, और इंट्राडे में तो ऐसे मौके बहुत कम आते हैं, तो वहाँ पर अपन हाई बहुत जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब भी आपका प्राइस पिछले वाले लोअर प्राइस से नीचे आएगा अप ट्रेंड में, तो वो क्या होगा, सपोर्ट का काम करेगा। जैसे यहाँ से प्राइस बढ़ना शुरू हुआ, बढ़ते बढ़ते ऊपर गया, फिर नीचे आना शुरू हुआ और एक जगह पर प्राइस आने के बाद अब और नीचे नहीं गया, तो ये आपका एक सपोर्ट पॉइंट है। सपोर्ट का मतलब यहां से आपको सपोर्ट मिल जाती है कि भाई ये जो पॉइंट है ना, यहां आप बाय कर सकते हैं, और ये जो है वो रेजिस्टेंस पॉइंट है। रेजिस्टेंस पॉइंट का मतलब अब ये ऊपर जाने के बाद इतना ऊपर गया था, इससे ऊपर और अधिक जाने की संभावना भी नहीं है, अब डाउनफॉल हो रहा है। तो ये हो गया सपोर्ट और ये हो गया रेजिस्टेंस। मतलब अगर आपको अगर बाइंग में है तो आपको सपोर्ट पर बाई करना है, लेकिन अगर आप सेलिंग पर हैं तो आपको रेजिस्टेंस पे आके सेलिंग करनी है, ताकि आप कभी भी ऐसा ना हो कि आप लॉस में चले जाएं या आपका स्टॉप लॉस जो है वो हिट हो जाए। फाइन, तो इसको बोलते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। ठीक इस तरह से दूसरे इसमें देख लीजिए आप, यहाँ भी आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्लियर दिख जाएगा कि ये जो आपका लोअर प्राइस है ये आपका क्या है, ये सपोर्ट प्राइस है, और ये जो आपका हायर प्राइस है ये रेजिस्टेंस है। फाइन, तो इसको साइड वे ट्रेंड में बोलते हैं। ऐसे ही यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैं आपसे पूछता हूं कि अब आप यहाँ पर मार्क करके बताएं कि कहाँ कहाँ पर सपोर्ट पॉइंट है, कहाँ कहाँ रेजिस्टेंस पॉइंट है। मैं यहाँ पर मार्किंग नंबर लिख देता हूँ ताकि आप नंबर में ठीक से उसको समझ पाएँ। पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस। फाइन, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरतालीस, चवालीस। आप नंबर के हिसाब से लिखेंगे कमेंट बॉक्स में कि कौन-कौन सा पॉइंट कहाँ पर है और किसमें क्या रेजिस्टेंस है और क्या सपोर्ट है। फाइन, तो ये मैंने आपको बताया कि भाई किस तरह से हम कैंडल स्टिक की बॉडी को, विक को समझते हैं, प्राइस कैसे बढ़ता है घटता है ये समझ में आता है, और उसके बाद सपोर्ट क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, हायर हाई क्या होता है, हायर लो क्या होता है, ये सारी चीज़ आपने समझी है। कमिंग टॉपिक जो हमारे नेक्स्ट वीडियो में होने वाले हैं वो क्या कैंडल स्टिक के अलग-अलग पैटर्न होते हैं जिसको हम समझेंगे, एक्युमुलेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और इंडिकेटर्स को हम कैसे स्टडी करते हैं, और शेयर मार्केट में किस तरह से आइडेंटिफाई करें कि एंट्री और एग्जिट का राइट टाइम क्या है। दूसरा फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि आपके लिए टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट आपने अभी तक नहीं खोला तो उसकी डिटेल भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाली है। एक मैंने यहाँ पर आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दी है, वो क्या है, अगर आप इस वीडियो को कहीं भी शेयर करते हैं, फेसबुक पर, लिंक्डइन पर, ट्विटर, इंस्टाग्राम, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ, तो उसका स्क्रीनशॉट खींचने के बाद अगर आप इस नंबर पर भेजेंगे तो हम आपको एक बिल्कुल क्लोज प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर लेंगे, जहां पर शेयर मार्केट से संबंधित और वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको रेगुलर मिलती रहेगी। मार्केट में क्या चल रहा है, क्या आने वाला ट्रेंड है और उस ट्रेंड में कौन सी कंपनी आगे बढ़ने की संभावना है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्या हैं, बहुत सारी ऐसी बातें जिससे आप ये डिसीजन ले पाएँ कि राइट investing और राइट ट्रेडिंग में आप कैसे अच्छा पैसा बना सकते हैं। इसके अलावा मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चाहते हैं कि इस सीरीज़ की वीडियोस हम जल्दी जल्दी लेकर आएँ ताकि आप सही से समझकर मार्केट में investing एंड ट्रेडिंग कर सकें, तो यहाँ पर लाइक्स का एक हमारा मैं आपको टारगेट देता हूँ, 2000 लाइक्स अगर हम जल्दी से कवर कर लेते हैं तो हम इसकी जो वीडियोज़ है बहुत फास्ट अपलोड करना शुरू करेंगे। आपके मन में कोई भी प्रश्न हो ट्रेडिंग या investing से संबंधित या स्टॉक मार्केट से संबंधित, वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।